इरान ने इसराइल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया है। इस बार बैलेस्टिक मिसाइल से अटैक किया गया। इरान की ओर से इसराइल पर एक दो नहीं बल्कि एक सौ से जादा हमले किये गए हैं। हलांकि इसराइल के एक पूर्व सैनिक का दावा है कि एक हजार से लेकर पंद्रा सौ बेलेस्टिक मिसाइल दागे गए है इरान की ओर से इसराइल पर और इसकी कई तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर आ चुकी है जिसमें आवाज सुनाई दे रही है एक के बाद एक सीरियल ध हमाको की आवास सुनाई दे रही है इसराइल के अलग अलग शेहरों को निशाना बनाया गया है इरान की ओर से हलाकि इन बेलेस्टिक मिसाइलों को हवा में ही इसराइल की सेना बेसर कर दे रही है इंटरसेप्ट कर रही है और इस तरह से जवाब इसराइल की ओर से दिया ज इस्राइल की सेना का कहना है कि सभी आम लोगों को बंब शेल्टर्स में छिपा दिया गया है ताकि आम जन की हानी ना हो और जो हमले इरान की ओर से हो रहे हैं उन हमलों का जवाब दिया जा रहा है। आज ही जब जो बाइडन और उपर आश्रोपती कमला हैरस के बीच मीटिंग हो रही थी तो उस दोरान भी इस मुद्धे पर चर्चा हुई और तब ही अमेरिका ने कहा था कि इरान बैलेस्टिक हमला कर सकता है इस्राइल पर। आपको बता दे इस्राइल में इस्राइल ने प तंगवाद से मुक्त कर देंगे और अब देखें इरान के तरफ से यह अटैक किया गया है कहा यह जारा कि हसन नस्रिल्ला जिसकी मौत इस्राइल की ओर से कर दी गई उस मौत से इरान बॉखलाया हुआ है हसन को इरान ने शहीद का दर्जा दिया है और साथ ही शोक का भी ऐ अलान किया और उसी की मौत का बदला लेने के लिए इतने बड़ा अटैक इरान की ओर से इस्राइल पर किया गया है हाला कि अभी तक जो खबरा रही है उसके मुताबिक सौ से इक सौपचास मिसाईले दागी गई है लेकिन इस्राइल के ही पूर्व सैनिका कहना है कि मिसाई